टेढ़ा को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। टेढ़ा को इंग्लिश में एक तो Crooked कह सकते हैं, C R double O C K E D crooked, और इसके अलावा आप उसे Awry भी कह सकते हैं, A W R Y awry. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह सिर टेढ़ा करके बात कर रहा था, तो आप कह सकते हैं he was talking with his head crooked. He was talking with his head crooked. या अगर आप ये कहना चाहें कि आगे का रास्ता टेढ़ा था इसलिए हमें वापस मुड़ना पड़ा, तो आप कह सकते हैं the road ahead was crooked so we had to turn back. The road ahead was crooked so we had to turn back.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।